बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Fish head, fish head, mouth, barbels and operculum. Operculum. Fish head की सबसे पहले हम लोग fish mouth की बात करते हैं। ये जो fish mouth होता है ना, ये हेड पर इंटीरियरली सिचुएटेड होता है। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? Fish head की। तो ये कहाँ मौजूद होता है, इसकी लोकेशन क्या है? Basically it is present interiorly on the head, interiorly on the head और प्रेजेंट mouth. किसका mouth? Fish का mouth. अब इसकी जो पोजीशन है ना, क्या position of mouth, position of mouth. अब इसकी जो पोजीशन है वो स्पीशीज से स्पीशीज से वेरी कर सकती हैं, साइज भी डिफरेंट हो सकता है, शेप भी डिफरेंट हो सकता है according to the mode of feeding. इसकी जो है साइज शेप किस पे डिपेंड करता है? Fish की फीडिंग मोड पर। कुछ फिल्टर फीडिंग है, कुछ सरफेस फीडर है, ठीक है। Mode of feeding, mode of feeding किसको रिप्रेजेंट करते हैं? Mouth की पोजीशन, साइज और इसकी शेप को, ठीक है। अब mouth जो है डोर्सल, टर्मिनल, सब टर्मिनल या फिर वेंट्रल भी पोजीशन हो सकती है इसकी। क्या हो सकती है? डोर्सल, वेंट्रल, सब टर्मिनल या फिर इसकी पोजीशन कौन सी हो सकती है? वेंट्रल। कौन सी पोजीशन हो सकती है? वेंट्रल। ये जो mouth है ना, ये बॉर्डर्ड होता है लिप के साथ। किसके साथ ये बॉर्डर्ड होता है? लिप के साथ, बॉर्डर्ड बाय लिप्स। ये हॉर्नी भी हो सकते हैं, मेम्ब्रेनियस भी हो सकते हैं या फिर फ्लैशी भी हो सकते हैं। कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं लिप्स की? लिप्स हॉर्नी, मेम्ब्रेनियस, मेम्ब्रेनियस या फिर फ्लैशी भी हो सकते हैं, ठीक है। ये हमने किसकी बात की थी? mouth के हवाले से बात की थी, ठीक है। इसकी ये सारी की सारी किसको रिप्रेजेंट किया है? पोजीशन को मैंने रिप्रेजेंट किया है। डोर्सल हो सकती है, वेंट्रल हो सकती है, सब टर्मिनल हो सकती है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं टीथ के हवाले से। किसके हवाले से? टीथ, कि किस तरह से जो टीथ है ना वो मौजूद होते हैं फिशेस के अंदर। टीथ जो है ना occur on lower jaw bone, जिसको हम लोग मैंडिबल बोलते हैं। इससे पहले मैं आपको mouth का स्ट्रक्चर दिखाती हूँ, नेक्स्ट हम लोग टीथ के हवाले से बात करेंगे। ये देखिए डायग्राम, ये बेसिकली mouth है। ये क्या है? mouth है। उसके बाद ये ओपरक्यूलम, आई वगैरह, और ये हेड रीजन में mouth मौजूद होता है। कहाँ पे मौजूद होता है? ये इंटीरियरली हेड रीजन में मौजूद होता है, सही। ये जो टीथ है, teeth occur on lower jaw bone, अगर तो दांत जो है निचले जबड़े पे मौजूद हो तो उसको हम लोग मैंडिबल्स कहेंगे। क्या बोलेंगे? Mandibles, mandibles. If teeth occur on lower jaw bone, if teeth occur on lower jaw bone, ठीक है। और मैक्सिला उस वक्त बोलेंगे अगर तो टीथ जो है अपर जा बोन के मार्जिन पर मौजूद हो। कहाँ मौजूद हो? अपर जा बोन के मार्जिन पर मौजूद हो, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? Maxilla. If teeth are present on the margin of upper jaw bone, upper jaw bone. अब नेक्स्ट बात करते हैं बार्बल्स के हवाले से कि बार्बल्स बेसिकली क्या हैं। बार्बल्स जो है ना mouth के इर्द गिर्द मौजूद होती हैं। कुछ फिशेज में होती हैं और कुछ फिशेज में एज अ सेंसी स्ट्रक्चर का किरदार अदा करती हैं। इसके बारे में हम लोग देखने लगे हैं बार्बल्स के बारे में। बार्बल्स ये अराउंड mouth मौजूद होते हैं। इनकी पोजीशन क्या है? अराउंड mouth.
एक्ट करना होता है एज ए सेंसरी स्ट्रक्चर के तौर पर, सेंसरी स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन मोस्ट एडवांस फिशेज में अगर हम लोग बात करें ना तो वो टूथ लेस होती हैं। वो क्या होती हैं? टूथ लेस होती हैं। Gill opening in bony fishes covered होती हैं एक फ्लेक्सिबल बोनी ओपरक्यूलम से। किससे होती हैं? इसकी हम लोग नेक्स्ट बात करने जा रहे हैं ओपरक्यूलम की। Operculum in the case of bony fishes, gill opening in bony fishes are covered by flexible bony operculum. किस केस की बात की है? बोनी फिशेस के केस में। गिल ओपनिंग यहाँ मैं लिख रही हूँ, gill opening covered by thin flexible bony operculum, ठीक है। Inside its cavity are four gill arch, each bearing gill filament. जो फिलम ओपरक्यूलम को हम लोग गिल कवर का भी नाम देते हैं क्योंकि इसके पास तीन बोन्स होती हैं। ओपरक्यूलम का इसका मैं आपको रिप्रेजेंट भी करती हूँ, पहले मैं यहाँ पे लिख लूँ। ओपरक्यूलम के हम लोग क्या बोलते हैं? Operculum are called gill cover. Gill cover ये किस पे कंसिस्ट करता है? ये कंसिस्ट करता है ओपरक्यूलर तीन बोन्स के ऊपर। कौन कौन सी तीन बोन्स के ऊपर मुश्तमिल करते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल इसका मैं लिखने लगी हूँ वो है opercular. Opercular it is the name of a bone, ठीक है। And the second one is the sub opercular, क्या है? Sub opercular. And the third is the inter opercular. Sub opercular, ठीक है। And the third is the intro inter opercular, ठीक है। Narrow area between two gill opening is called isthmus. क्या बोलते हैं उसको? एस्थमस बोलते हैं।
एस्थमस किसको बोलते हैं? वो तंग वाला एरिया जो कि दो गिल ओपनिंग्स के दरमियान होता है। Narrow area between two gill opening, उसको हम लोग किसका नाम देते हैं? एस्थमस का नाम देते हैं। क्लियर है ये चीज़? और अब मैं आपको दिखाती हूँ ओपरक्यूलम का स्ट्रक्चर, ये बेसिकली किस तरह से जो है ना ओपरक्यूलम मौजूद होता है फिशेस में। ये देखें डियर स्टूडेंट्स, ये है बेसिकली गिल स्लिट्स के नीचे मौजूद ऊपर, ऊपर मौजूद ओपरक्यूलम, ठीक है। इसके अंदर फ्रिंजियल स्लिट्स भी मौजूद होती हैं, गिल्स। और नेक्स्ट है जी, ये देखें, ये गिल आर्च है, ठीक है। ये गिल फिलामेंट्स पाए जा रहे हैं। क्या पाए जा रहे हैं? गिल फिलामेंट्स पाए जा रहे हैं। ये ब्लड वेसल्स हैं, रेड, और ये जो ब्लू वेसल से रिप्रेजेंटेशन की गई है ना, ये क्या कौन सी वेसल्स हैं? ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है। एक ये जो रेड रिप्रेजेंटेशन है इसमें ऑक्सीजन रिच ब्लड मौजूद है, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड, ठीक है। और ये जो है ब्लू लाइन से जो रिप्रेजेंटेशन की गई है इसमें ऑक्सीजन की कमी पाई जा रही है। ये जो कैपिलरीज का गुच्छा रिप्रेजेंट किया गया है इसके अंदर ब्लड फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में एरो को रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। और ये कैपिलरीज हैं, ये कौन सी कैपिलरीज हैं? जो कि लैमिला की कैपिलरीज हैं। Blood flow through capillaries in lamella. ये जो एरो रिप्रेजेंट किए हुए हैं ये वाटर का फ्लो हो रहा है लैमिला में, ठीक है। ये सारा का सारा किसका स्ट्रक्चर है? बेसिकली ओपरक्यूलम किस तरह से जो है ना वो गिल्स का स्ट्रक्चर जो है ना उसको थामे हुए हैं, उसका गिल्स मौजूद होते हैं ओपरक्यूलम के बिल्कुल नीचे। गिल फिलामेंट में बेसिकली आपको दिखाने थे। ये गिल आर्च है जिसके अंदर ये ब्लड वेसल्स मौजूद हैं। इस एक दो तीन चार ये जितनी भी लाइंस दिखाई जा रही हैं इनमें आपस में थोड़ा बहुत डिस्टेंस मौजूद है, ठीक है।